दोस्तों, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है और आज हम पढ़ने वाले हैं पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में। पंचवर्षीय योजनाएँ जो कि 15 मार्च 1950 को एक योजना आयोग तैयार किया गया और उसको लागू कर दिया गया, जो कि रूस के मॉडल पर आधारित था। ये योजनाएँ रूस के मॉडल पर आधारित हैं। सबसे पहली योजना पंचवर्षीय योजना जो कि उन्नीस सौ इक्यावन से 1956 तक चली, उसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू और उपाध्यक्ष थे गुलजारी लाल नंदा। इसमें जो भी खर्च किया गया वो दो हज़ार उनहत्तर करोड़ रुपए का लक्ष्य रखा गया, खर्च करने का लक्ष्य रखा गया और विकास का लक्ष्य 2.1 रखा गया, जबकि प्राप्ति हुई इसमें तीन प्रतिशत की। आठ दिसंबर उन्नीस सौ इक्यावन में प्रस्तुत कृषि सामाजिक सेवा परिवहन के लिए इसको लागू किया गया और इसमें उनतालीस पृष्ठों का प्रस्ताव पारित किया गया। ये हेरोल्ड मॉडल पर आधारित था और इसमें भाखड़ा, हीराकुंड बांध प्रमुख रूप से शामिल थे। भाखड़ा और हीराकुंड बांध इसी योजना की देन है। आठ दिसंबर उन्नीस सौ इक्यावन शुरुआत, कार्यकाल इसका पाँच वर्ष, उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू, गुलजारी लाल नंदा उपाध्यक्ष। विकास लक्ष्य दो पॉइंट एक प्रतिशत, वास्तविक तीन पॉइंट जीरो पर फीसदी और इस योजना में कृषि को लक्ष्य लेकर के चला गया, क्योंकि उस समय खाद्यान्न की काफ़ी गंभीर चिंता थी, काफ़ी कमी थी अनाज की उस समय में, इसलिए ये योजना जो तैयार की गई ये कृषि के ऊपर आधारित थी। इसे हेरोल्ड डोमर मॉडल के नाम से भी जाना जाता है। ये योजना सफल रही, कृषि पर आधारित थी और लक्ष्य भी अच्छा खासा प्राप्त हुआ। दूसरी पंचवर्षीय योजना, इस योजना की अवधि उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के बीच की थी। ये योजना पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। दोस्तों, मॉडल के बारे में पूछा जाता है एग्जाम में, किस मॉडल पर आधारित थी और उसका लक्ष्य क्या था, लक्ष्य किस लक्ष्य के ऊपर आधारित थी, जैसे उद्योग पर, कृषि पर, जैसे दूसरी है उद्योगों पर, उद्योगों पर ये आधारित थी और इस सफल योजना थी। इसे चार पॉइंट एक प्रतिशत की वृद्धि दर हासिल की और काफ़ी अच्छी योजना रही। इसके अध्यक्ष भी जवाहरलाल नेहरू थे।
तीसरी पंचवर्षीय योजना, इस योजना की अवधि 1961 से 1966 के बीच थी। इसे गाडगिल योजना भी कहा जाता है क्योंकि इसमें गाडगिल का रोल था। इस योजना का मुख्य लक्ष्य अर्थव्यवस्था को गतिमान और आत्मनिर्भर बनाना था। ये लक्ष्य, ये योजना दो मॉडलों पर आधारित थी, कृषि और उद्योग। पहली और दूसरी पंचवर्षीय योजना को मिलाकर के तीसरी पंचवर्षीय योजना तैयार की गई थी। कृषि को भी इसकी, कृषि के ऊपर भी इसमें जोर दिया गया था और जबकि उद्योगों पर भी इसमें जोर दिया गया था। लेकिन ये योजना काफ़ी असफल रही क्योंकि इसके तीन कारण थे। पहला कारण चीन के साथ युद्ध उन्नीस सौ बासठ में और दूसरा युद्ध 1965 में पाकिस्तान के साथ हुआ। इन युद्धों की वजह से आर्थिक व्यवस्था, अर्थव्यवस्था चरमरा गई और ये योजना असफल हो गई। तीसरा कारण था अकाल। उन्नीस सौ पैंसठ छियासठ में भीषण अकाल पड़ा, जिसकी वजह से भी ये योजना असफल रही। इस योजना की वृद्धि दर का लक्ष्य 5.6 प्रतिशत था, लेकिन वास्तविक वृद्धि दर 2.4 प्रतिशत ही प्राप्त हुई। चौथी पंचवर्षीय योजना, इस योजना की अवधि उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर तक थी। इस योजना के दो मुख्य उद्देश्य थे, पहला स्थिरता के साथ विकास और दूसरा आत्मनिर्भरता की स्थिति प्राप्त करना। पहला था स्थिरता के साथ विकास और दूसरा था आत्मनिर्भरता की स्थिति प्राप्त करना। इस योजना के दौरान ही उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनावों के दौरान इंदिरा गांधी द्वारा गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। इस यह योजना असफल रही थी और 5.7 प्रतिशत की विकास दर का लक्ष्य रखा गया था, लेकिन प्राप्ति कितनी हुई? 3.3 प्रतिशत की। इसी वजह से ये योजना असफल रही। दोस्तों, इसमें ये पूछा जाता है कि गरीबी हटाओ का नारा किस योजना में दिया गया था, तो ये चौथी पंचवर्षीय योजना में दिया गया था। और इसमें लक्ष्य जैसे उद्देश्य क्या रखे गए थे, स्थिरता और विकास, आत्मनिर्भरता। तो ये इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में हमेशा पूछे जाते हैं। पांचवी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उनासी तक चली थी। योजना में जो खर्च करना था वो उनतालीस हजार तीन सौ तीन करोड़ रुपए को खर्च करने का लक्ष्य रखा गया। और विकास की का लक्ष्य था वो चार प्रतिशत, चार पॉइंट चार प्रतिशत था, जबकि प्राप्ति हुई तीन पॉइंट दो चार प्रतिशत की। दुर्गादास प्रसाद धर, दुर्गा प्रसाद धर इसके उपाध्यक्ष थे और अध्यक्ष इसकी इंदिरा गांधी थी। इसमें जो थे वो निर्धनता को दूर करने का लक्ष्य रखा गया और प्रभावी ढंग से ये परिवार नियोजन इसमें प्रभावी रूप ढंग से लागू किया गया। उन्नीस सौ अठहत्तर में नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई ने इसे बंद करवा दिया, समय से पहले ही बंद करवा दिया। और लेकिन इसमें इसने स्वयं रोजगार और गांव में रोजगार के अवसर बढ़ाने में मदद की थी। छठी पंचवर्षीय योजना, इस योजना की अवधि 1980 से 1985 तक थी। इस योजना का मूल उद्देश्य गरीबी उन्मूलन और तकनीकी आत्मनिर्भर निर्भरता प्राप्त करना था। छठी पंचवर्षीय योजना ने भारत में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत की थी। मूल्य नियंत्रण समाप्त हो गए, राशन की दुकानें बंद कर दी गई, जिससे खाद्य कीमतों में वृद्धि हो गई और देश में महंगाई ने अपने पैर पसारने शुरू कर दिए। इस प्रकार इस योजना के समय से नेहरू के समाजवाद का अंत हो गया था। इसी योजना के समय से देश में फैमिली प्लानिंग की शुरुआत और नाबार्ड बैंक की स्थापना हुई थी। तो दोस्तों, नाबार्ड बैंक की स्थापना 1982 में हुई थी और वो छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी। फैमिली प्लानिंग ये भी पूछा जाता है, तो फैमिली प्लानिंग की शुरुआत छठी पंचवर्षीय योजना में की गई थी। ये योजना बहुत सफल हुई थी। इसका विकास था 5.2%, लेकिन वृद्धि दर थी 5.7 प्रतिशत। ये ऐसी योजना थी जो अपने लक्ष्य से आगे चली गई, तो ये काफ़ी सफल योजना रही थी। सातवीं पंचवर्षीय योजना, इस योजना की अवधि 1985 से 1990 तक थी। इस योजना के उद्देश्यों में आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था की स्थापना और रोजगार के पर्याप्त अवसर पैदा करना शामिल था। इस योजना में पहली बार निजी क्षेत्र को सार्वजनिक क्षेत्र की तुलना में अधिक प्राथमिकता मिली थी। निजी क्षेत्र को ज़्यादा प्राथमिकता दी गई थी इसमें। विकास लक्ष्य रखा गया पाँच प्रतिशत, लेकिन वृद्धि दर प्राप्त हुई छः प्रतिशत, यानी हम कह सकते हैं इसमें एक प्रतिशत ज़्यादा वृद्धि दर प्राप्ति हुई। सफल योजना थी। वार्षिक योजनाएं, केंद्र में अस्थिर राजनीतिक स्थिति के कारण आठवीं पंचवर्षीय योजना समय पर शुरू नहीं हो सकी। इस कारण 1990 से इक्यावन, नब्बे से इक्यानवे और उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे में दो वार्षिक वार्षिक योजनाएं बनाई गई थी। आठवीं पंचवर्षीय योजना, इस योजना की अवधि उन्नीस सौ बानवे से सतानवे तक थी। इस योजना में मानव संसाधन विकास जैसे रोजगार, शिक्षा और सार्वजनिक स्वास्थ्य के विकास को सर्वोच्च प्राथमिकता दी गई थी। इस योजना के दौरान ही नरसिम्हा राव सरकार ने भारत की नई आर्थिक नीति को मंजूरी दी थी। अर्थात देश में उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण, एलपीजी मॉडल लिबरलाइजेशन, एल से लिबरलाइजेशन, एलपीजी, पी से प्राइवेटाइजेशन और जी से ग्लोबलाइजेशन की शुरुआत की गई। एलपीजी मॉडल की शुरुआत की गई थी। किसकी समय काल में? नरसिम्हा राव की सरकार के समय में। नरसिम्हा राव नरसिम्हा राव इस समय प्रधानमंत्री रहे थे।
और इसके समय में ये योजना काफ़ी सफल हुई थी। यह योजना सफल रही। विकास दर था, विकास लक्ष्य था पाँच पॉइंट छः प्रतिशत, जबकि प्राप्ति हुई थी छः पॉइंट आठ प्रतिशत की। काफ़ी सफल योजना थी। नौवीं पंचवर्षीय योजना, इस योजना की अवधि उन्नीस सौ सत्तानवे से 2000 तक थी। इस योजना का मुख्य लक्ष्य न्याय और समानता के विकास के साथ था। न्याय समानता के साथ विकास, न्याय और समानता दोनों का एक साथ विकास, इस पर यह आधारित थी। इसे भारत की आज़ादी के पचासवें वर्ष में लॉन्च किया गया था। यह योजना अपने विकास लक्ष्य सात प्रतिशत की दर को प्राप्त करने में सफल नहीं, नहीं रही। इसने केवल पाँच पॉइंट छः प्रतिशत की वृद्धि दर ही हासिल की थी। तो दोस्तों आइए दसवीं योजना के ऊपर आते हैं। दसवीं योजना जो कि भारत की राष्ट्रीय योजना है, प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में योजना आयोग द्वारा विकसित और कार्यान्वित की गई। 2002 से 2007 तक अटल बिहारी वाजपेयी इसके अध्यक्ष थे। विकास लक्ष्य रखा गया आठ पॉइंट एक प्रतिशत और प्राप्ति हुई सात पॉइंट सात प्रतिशत, लगभग सफल योजना थी। इस योजना में पहली बार राज्यों के साथ विचार विमर्श कर राज्यवार विकास दर निर्धारित की गई। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना यह भारत की राष्ट्रीय योजना थी। उसी तरह से 2007 से 2012 तक चली। मनमोहन सिंह इसके अध्यक्ष थे और विकास लक्ष्य रखा गया नौ प्रतिशत। और इस योजना में सात वर्षीय या अधिक के बच्चों व व्यक्तियों की साक्षरता दर को पचासी प्रतिशत तक बढ़ाना और रोजगार को 700 लाख नए अवसर पैदा करना जैसे मुख्य लक्ष्य इसमें रखे गए। तो आइए दोस्तों बारहवीं पंचवर्ष पंचवर्षीय योजना के बारे में जानते हैं। इस योजना में के बारे से संबंधित काफ़ी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। 2012 से 2017 तक चली थी। मनमोहन सिंह इसके अध्यक्ष थे। मोंटेक सिंह आहलूवालिया इसके उपाध्यक्ष थे। विकास लक्ष्य दस फीसदी रखा गया था, लेकिन इसकी प्राप्ति प्राप्ति आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत हुई थी। लगभग सफल योजना ही थी ये भी, लेकिन ये समय 2014 में योजना आयोग को भंग कर दिया गया था और योजना तो फिर भी चलती रही 2017 तक, लेकिन योजना आयोग को समाप्त करके नीति आयोग स्थापित कर दिया गया 2014 में।
पंचवर्षीय योजना की कुछ सूची देखते हैं। सभी पंचवर्षीय योजनाएं इसमें दी गई हैं, पहली से बारहवीं तक। अवधि भी इनकी दी गई है इक्यावन, उन्नीस सौ इक्यावन से दो हज़ार सत्रह तक। और किस किस क्षेत्र में इनको लागू किया और किसके ऊपर ये आधारित थी, विस्तार से इसमें दिया गया है, संक्षिप्त रूप में इसमें दिया गया है। कृषि, बिजली, सिंचाई के ऊपर पहली योजना आधारित थी। दूसरी योजना पूर्ण उद्योग पर आधारित थी, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं किस चीज़ के ऊपर आधारित थी। तीसरी योजना खाद्य और उद्योग कृषि दोनों पर आधारित थी। चौथी योजना कृषि पर आधारित थी। पांचवी योजना गरीबी, गरीबी उन्मूलन और आर्थिक आत्मनिर्भर निर्भरता पर आधारित थी। छठी योजना कृषि और उद्योग पर आधारित थी। सातवीं योजना ऊर्जा और उद्योग पर आधारित थी, ऊर्जा और खाद्य पर आधारित थी। आठवीं योजना मानव स्रोत शिक्षा पर आधारित थी। नौवीं योजना सामाजिक न्याय पर आधारित थी। दसवीं योजना रोजगार और ऊर्जा पर आधारित थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना समावेशी विकास, ये पूछा जाता है एग्जाम में, समावेशी विकास, ये शब्द अच्छे से याद रखें। ग्यारहवीं और बारहवीं दोनों में समावेशी विकास शब्द प्रयोग किया गया है। तो समावेशी समान रूप से सबका विकास इसमें लक्ष्य रखा गया था। लक्ष्य की जो दर रखी गई थी वो आठ प्रतिशत रखी गई थी इसमें, आठ आठ दोनों में। कुछ और सूची है भारत की पंचवर्षीय योजनाओं की, इसमें भी आप देख सकते हैं। इसमें भी कुछ खर्च दिया गया है, खर्च कितना खर्च इसमें लक्ष्य रखा गया था, वही योजनाएं दी हैं। इन इसके अंदर एक चीज़ और एक्स्ट्रा दे दी गई है, एक वर्षीय योजनाएं भी इसमें शामिल कर ली गई हैं। तो उसमें ऊपर वाले सूची में एक वर्षीय योजना की सूची नहीं थी, इसमें एक वर्षीय योजनाओं को भी दिखाया गया है। तो आप यहाँ से एक वर्षीय योजनाओं को आसानी से टैकल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा लेक्चर इस पंचवर्षीय योजनाओं से संबंधित। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और वीडियो देखना चाहते तो आई बटन को क्लिक कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।